यदि आपके पास कोई महिला से दोस्ती या बातचीत करने का मैसेज आए तो हो जाइए सावधान, क्योंकि हो सकता है वो अश्लील वीडियो दिखाकर आपसे अश्लील बातें करे और फिर स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सोशल मीडिया पर वायरल करने के नाम पर आपको ब्लैकमेल करके लाखों रुपए ऐंठ ले। राजधानी दिल्ली के south Delhi cyber cell police team ने टेलीग्राम ऐप के जरिए ब्लैकमेल करने वाले गिरोह का भांडाफोड़ करते हुए पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जो कि इसी तरीके से युवकों को ब्लैकमेल कर लाखों रुपए ठगता था। पुलिस की गिरफ्त में कैदी ये वे ही शातिर ठग है जो टेलीग्राम ऐप के जरिए लोगों को अश्लील मैसेज या महिला से दोस्ती करने के मैसेज भेजते थे और फिर जब युवक बात करता था तो ये लोग उस युवक को अश्लील वीडियो दिखाकर उसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेते थे और फिर वो रिकॉर्डिंग युवक को भेजकर उसे ब्लैकमेल कर लाखों रुपए ठगने का काम करते थे। साउथ दिल्ली के साइबर थाने की पुलिस को शिकायत मिली थी, जिसमें इस गिरोह ने एक ही व्यक्ति से कई बार में काफी मोटी रकम ऐंठ ली थी, जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर मोबाइल नंबर के जरिए आरोपियों की तलाश शुरू की। आरोपी दिल्ली के द्वारका इलाके से धर दबोचा और फिर उनके अन्य चार साथियों को कोलकाता से गिरफ्तार कर लिया।
इसमें जो व्हाट्सअप नंबर वगैरह आए उसको डिटेल लेने के बाद जो इन्फॉर्मेशन आई उसमें से एक जो एक्यूज है वो हमने द्वारका एरिया से, डाबड़ी से उसको अप्रहेंड किया और उसकी इंट्रोगेशन में और जो फर्दर मनी ट्रेल थी उसके बेस पर आगे के जो पांच एक्यूज हैं जो कलकत्ता से हावड़ा से पकड़े गए हैं उनके बारे में जानकारी मिली। तो पहले एक रोहित कुमार नाम से अप्रहेंड किया और उसके बेस पर और बेनिफिशियरी डिटेल के जो आगे मनी ट्रेल है उसके हिसाब से ये आगे और आइडेंटिफाई किए गए।
इसको टेलीग्राफ के माध्यम से एक एडवर्टीज़मेंट मिला था जिसमें कि he can see nude girls etcetera on WhatsApp. तो इसने उस पर लिंक पे क्लिक किया and he could see it, avail it. Avail करने के बाद इसको व्हाट्सएप मैसेज आता है किसी नंबर से और उससे पैसे की डिमांड की जाती है कि एक लाख रुपए दे दो वरना जो है तुम्हारी ये रिकॉर्डिंग मेरे पास है, ये वीडियोस देखते हुए इसको सोशल मीडिया पे हम पब्लिश कर देंगे। ये प्रेशर में आकर के बदनामी के डर से बचने के लिए शुरू में तो ये पैसे दे देता है, उसके बाद ये लगातार ये चलता रहता है। इसको लगातार इस तरीके के एक्सटॉर्शनिस्ट थ्रेटनिंग मैसेजेस आते रहते हैं व्हाट्सएप पे जिसमें पैसे की डिमांड की जाती है। ये फिर फाइनली साइबर पुलिस स्टेशन आता है और कंप्लेंट देता है। इस कंप्लेंट के आधार पे हमारी टीम पहले तो एफ I R register करती है, उसके बाद रेलेवेंट सेक्शंस में, उसके बाद आ, हमें आ, अपनी जो भी टेक्निकल सर्विलेंस है उसके थ्रू हम ये पाते हैं कि ये जो अक्यूज्ड हैं ये वेस्ट बंगाल से ऑपरेट कर रहे हैं और आ, हमारी टीम वेस्ट बंगाल जाती है and we trace the accused और इनमें पांच लोगों का हाथ है। पांच लोगों को हम अरेस्ट करते हैं, इनसे रिकवरी भी होती है। रिकवरी इनके मोबाइल फ़ोन्स हैं, मोबाइल फ़ोन्स में वो सारे चैट्स के डिस्क्रिप्शंस हैं।
पुलिस के मुताबिक इन गैंग के पास से कैश और मोबाइल फोन बरामद हुए हैं। साथ ही कई लोगों के साथ की गई चैटिंग भी सामने आई है, जिसमें ये लोग ब्लैकमेल करने का काम करते हैं और फिर उनसे लाखों की रकम ऐंठ लेते हैं। फिलहाल पुलिस इस मामले की तफ्तीश में जुटी है कि पहले किन किन लोगों से इन्होंने ब्लैकमेल करके ठगी को अंजाम दिया है।